बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं Property Locator यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका होस्ट USAMA KHURSHID। व्यूवर्स, आज मैं आपके लिए जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिज़ाइन और प्लानिंग के साथ jaw dropping piece of art लेकर आया हूं, ये एक ऐसा लग्जीरियस डिज़ाइन घर है जिसको देख के एक बार आप भी क्या उठेंगे, माशाअल्लाह बहुत ही खूबसूरत और लग्जीरियसली डिज़ाइन ये घर है। दो कनाल के अकोमोडेशन पे इस घर को कंस्ट्रक्ट किया गया है। टोटल इसका जो कंस्ट्रक्टेड एरिया है वो सोलह हज़ार स्क्वायर फीट है, जिसमें आपको सिक्स बेडरूम की अकोमोडेशन मिलेगी, एलिवेटर भी मिलेगी और उसी के साथ बेसमेंट में एक किंग साइज स्विमिंग पूल भी मिल जाएगा। व्यूवर्स, वीडियो देखने वाले से रिक्वेस्ट है कि लास्ट तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा ताकि इस घर की सारी डिटेल्स और फिर उसके बाद मैं प्राइस शेयर करूंगा। अब हम चलेंगे इस घर के विजिट की तरफ। अंदर जाने से पहले मैं आपको इस घर का सराउंडिंग एरिया दिखाना चाहूँगा। ये राइट साइड पर मैं दिखा रहा हूँ आपको इस घर की सराउंडिंग स्पेस, और यहाँ से कॉर्नर के साथ ही ये प्लॉट इस घर का लोकेशन है। बहुत ही ज़बरदस्त और फाइनेस्ट लोकेशन पे DHA Phase 6 की ये लोकेटेड है। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, बल्कि मैं तो कहूँगा कि अपनी कुर्सी पे बैठ के जमे रहिएगा ताकि इस घर की खूबसूरती को लास्ट तक आप देख सकें। और अंदर जाने से पहले मैं आपको करीब से इसका फ्रंट एलिवेशन व्यू करवा देता हूँ। ये देखें कितना खूबसूरत और लग्जीरियसली डिज़ाइन इसका एलिवेशन है, जहाँ पे मोल्डिंग वर्क भी किया हुआ है, ट्रैवर्टिन स्टोन का यूजेज है और उसी के साथ मोज़ेक वर्क किया हुआ है ओवरऑल। यहाँ से ये है इसका राइट साइड पे एंट्रेंस गेट, जिसको बनाने के लिए रॉट आयरन का यूज़ किया हुआ है और एक बटन प्रेस करते ही ये ऑटोमेटिकली डोर ओपन हो जाता है, जैसा कि आप सामने देख रहे हैं। व्यूवर्स, ये है इसका कार रैंप जहाँ पे टाइल्स की फ्लोरिंग है। सामने हम एंटर होते हैं तो कार पोर्च आ जाता है, जहाँ पे आपकी चार लग्जीरियस गाड़ियाँ बहुत ईजिली पार्क की जा सकती हैं, बल्कि उससे भी ज़्यादा गाड़ियों को यहाँ पे पार्क किया जा सकता है। सामने सीलिंग डिज़ाइन आप देख रहे हैं, राइट और लेफ्ट साइड पे प्लांटेशन की हुई है और इधर राइट साइड पे भी फीचर फॉल, फीचर वॉल है जहाँ पे सिंथेटिक ग्रास और टाइल की यूजेज है और प्लांटेशन को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे किया गया है। यहाँ से हम आगे होते हैं तो लेफ्ट साइड पे बहुत ही खूबसूरत व्यू आपको देखने को मिलता है। ये चेक करें व्यूवर्स, माशाल्लाह इसका कितना खूबसूरत व्यू आप देख रहे हैं कि ये है इसका इनर लॉन की स्पेस और साथ में प्लांटेशन की हुई है। और ये जो इसका वॉकिंग पाथ है, यहाँ पे भी आपको मोज़ेक वर्क और ग्लास का यूजेज मिलता है। और व्यूवर्स, ये है आपके लग्जीरियसली नेक्स्ट होम का खूबसूरत खूबसूरत वेलकमिंग गेट, जिसको बनाने के लिए अगेन रोड आयरन का यूज़ किया हुआ है। राइट और लेफ्ट साइड पे खूबसूरत इसके लाइट ग्लोब्स हैं और शैंडलियर भी हैंग कर रहा है। ऊपर आप इसकी रूफ भी देख सकते हैं। रूफ क्या, मैं आपको सीलिंग डिज़ाइन दिखा रहा हूँ। यहाँ पे अगेन मोज़ेक वर्क है। और व्यूवर्स, अब हम इस शाहकार की तरफ बढ़ते हैं। इसका प्लान मैं अब आपको दिखाऊंगा सारा। माशाल्लाह व्यूवर्स, इस घर में आप एंटर होते हैं तो आपके सामने आ जाता है इसका लॉबी एरिया, जिसको आप रिसेप्शन एरिया भी बोल सकते हैं। नीचे मैं आपकी तवज्जो दिलाऊंगा इसके मोज़ेक वर्क की तरफ। एंटर होते हैं तो बिल्कुल आपके सर के ऊपर ये खूबसूरत डिज़ाइन आपको मिल जाता है। और सबसे पहले तो मैं आपको इसकी ये चीज़ दिखा दूँ ना, मेरे पास वर्ड्स नहीं है मैं कैसे इस चीज़ को एलेबरेट करूँ।
एक एक चीज़ इतनी इतनी बारीकी से, इतनी ज़्यादा डिटेल के साथ इस घर में आपको मिलने वाली है कि आप एक दफ़ा जब इसको खुद आके फिजिकली विजिट करेंगे तो आप भी हैरान हो जाएंगे कि अल्लाह ताला ने इंसान को कैसी कैसी सलाहियतें बख्शी हैं कि मतलब इतना डिटेल वर्क इस पूरे घर में किया हुआ है। व्यूवर्स, ये इसके डबल हाइटेड लॉबी के व्यू आप लोग देख चुके हैं। मैं पहले यहाँ से घर का प्लान स्टार्ट करता हूँ कि आप एंटर होते हैं, एंटर होकर लेफ्ट साइड पे ही आपको यहाँ पे मिल जाता है स्टडी रूम। इसको आप स्टडी रूम भी बना सकते हैं, इसको आप ऑफिस रूम भी बना सकते हैं। मैं लाइट्स ऑन कर देता हूँ, ये देखें वेरी लेफ्ट पे ये है आपके पास मल्टीपर्पज़ रूम। ऊपर इसका खूबसूरत सीलिंग डिज़ाइन भी आप देख लें। और यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ राइट साइड पे ये है इसका पाउडर रूम, जिसमें बिल्कुल सामने खूबसूरत एलईडी मिरर, पीछे रॉप लाइट, सामने आप देख लें वैनिटी गोल्डन कलर में और गोल्डन कलर में ही खूबसूरत यहाँ पे वॉल फिटेड कमोड है। सो व्यूअर्स, सब चलते हैं इसके फर्दर प्लान की तरफ। इधर से हम आगे आते हैं तो पहले हम इसके राइट साइड वाली स्पेस को डिस्कस करेंगे। एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि पूरे घर में आपको टच पैनल्स मिलेंगे और कम्प्लीटली ये सेंट्रल हीटिंग घर है। और ये राइट साइड पे ये देखें, ये एलिवेटर है जो आपको ग्राउंड से लेकर बेसमेंट और रूफ टॉप तक लेके जाती है। इसके रूफ टॉप को भी प्रॉपरली सिटिंग के लिए डिज़ाइन किया हुआ है। व्यूवर्स, यहाँ से हम एंटर होंगे तो ये है इसका खूबसूरत और लग्जरियसली ड्राइंग रूम का सिटिंग पैटर्न, जिसमें सेंटर टेबल आप देख रहे हैं, ऊपर डेकोरेशन पीस देख रहे हैं, नीचे रग है बहुत खूबसूरत और गोल्डन कलर में इसके काफ़ी ज़्यादा सिटिंग सोफाज हैं। सीलिंग डिज़ाइन इसका व्यू कर लें। और ये है इसका luxuriously designed chandelier. Right side पे होते हैं तो यहाँ पे विंडोज़ हैं जिसके ऑपोजिट साइड पे आपको कार पोर्च का व्यू मिलता है। मैं इधर से भी आपको दिखा रहा हूँ। और इधर से आप देखेंगे सामने तो फायर किट बनी हुई है और उसके ऊपर अगेन आपको डेकोरेशन पीसेस मिल जाते हैं, ये देख लें। व्यूअर्स, ड्राइंग रूम के साथ ही डाइनिंग एरिया है, ये वाली स्पेस भी आपको मैं दिखा देता हूँ। पिलर्स आप देखेंगे इसके ऊपर भी मोल्डिंग वर्क है, सीलिंग पे मोल्डिंग वर्क है, वॉल्स पे मोल्डिंग वर्क है और हर जगह को परफेक्टली डिज़ाइन किया हुआ है। और ये मैं इस वक्त आपको इसके डाइनिंग एरिया का सेटिंग पैटर्न दिखा रहा हूँ। ऊपर खूबसूरत शैंडिलियर और खूबसूरत इसकी लाइटिंग। सामने राइट और लेफ्ट साइड पे मिरर है और इधर लेफ्ट साइड पे आपको स्टोरेज के लिए जगह भी मिल जाती है। इसको भी आप अपने नीड के अकॉर्डिंग यूटिलाइज कर सकते हैं। मज़ीद आप यहाँ लेफ्ट साइड से अपने किचन को भी कनेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पे भी वेंटिलेशन पर्पज़ के लिए सामने विंडोज़ दे दी गई हैं, जिसके ऊपर आप देख सकते हैं कर्टन्स लगे हुए हैं। मैं यहाँ से भी आपको ड्राइंग और डाइनिंग का एग्जैक्ट व्यू दिखा रहा हूँ व्यूअर्स। डाइनिंग की यहाँ से सेपरेट एंट्रेंस है और ड्राइंग की यहाँ से सेपरेट एंट्रेंस है। व्यूअर्स, ड्राइंग डाइनिंग हम लोग देख चुके हैं। अब हम चलेंगे इसके खूबसूरत किचन की तरफ। इधर से हम आगे बढ़ेंगे तो ये है इसका किचन। ऊपर शैंडिलियर देखें, मतलब इतना लग्जरियस, इतना खूबसूरत इसका कंप्लीट पैटर्न है घर का। स्लैब्स पे आप देख रहे हैं यहाँ ग्रेनाइट का यूज़ किया हुआ है, फाइव स्टोव यहाँ बर्नर है, सामने आप देख लें फोर डोर रेफ्रिजरेटर लगा हुआ है। उसके लेफ्ट साइड पे आप देख लें इलेक्ट्रिक और माइक्रोवेव ओवन। और यहाँ पे ये इसका सर्विस किचन है, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ व्यूअर्स, ये देख लें। इधर से वॉश बेसिन और ऊपर ग्री कंपनी का रिवर्सिबल इन्वर्टर एसी भी लगा हुआ है।
तो यहाँ से अगेन डबल हाइटेड खूबसूरत इसकी लॉबी को आप एक्सपीरियंस करते हैं। ये अगेन इसका आपके सामने आ रहा है इस घर का रिसेप्शन एरिया। और यहाँ से सामने हम चलेंगे अभी इसके ग्राउंड फ्लोर के प्लान की तरफ। आगे जाने से पहले मैं आपको इसके एक ज़बरदस्त यहाँ से सीन दिखा दूँ कि इधर से भी आप जो इसका बेसमेंट में स्विमिंग पूल है वो एरिया को भी इधर से कम्प्लीटली देख सकते हैं। नीचे स्विमिंग पूल है, सामने ही आपको शैंडलियर हैंग कर रहा है, पीछे वाली वॉल पे आप देख लें मोज़ेक वर्क का यूज़ किया हुआ है कम्प्लीटली। यहाँ पार्टीशन की हुई है, पार्टीशन के अपोजिट साइड पे आते हैं तो काफ़ी स्पेशियस यहाँ पे ये देख सकते हैं आप, खूबसूरत ये देख लें सारा इसका ये लिविंग एरिया है और बहुत ज़बरदस्त तरीके से इसकी डबल हाइटेड यहाँ पे ये देख लें, ये है इसका शैंडलियर और खूबसूरत इसका सीलिंग का डिज़ाइन, बहुत ज़्यादा डिटेल वर्क किया हुआ है। ये मैं आपको करीब से दिखा रहा हूँ। सेंटर में रॉप लाइट का यूज़ किया हुआ है और सामने आप देख सकते हैं कर्टन्स भी लगाए हुए हैं। यहाँ राइट और लेफ्ट साइड पे ऊपर और जहाँ भी आप देखेंगे मोल्डिंग का आपको डिटेल्ड वर्क देखने को मिलेगा। और ये सामने है इसकी मीडिया वॉल, सामने एलईडी को भी लगाया हुआ है और नीचे कंसोल भी रखा हुआ है। व्यूअर्स ये था इसका लिविंग एरिया। अब हम चलते हैं इसके बेडरूम्स की तरफ। यहाँ पे आएंगे तो राइट और लेफ्ट साइड पे इसके बेडरूम्स हैं। पहले मैं आपको इसके लेफ्ट साइड वाला मास्टर बेडरूम दिखा देता हूँ। माशाल्लाह व्यूअर्स, इस बेडरूम में आप एंटर होते हैं तो ग्राउंड पे आप इसका देख रहे हैं कम्प्लीटली वुडन की फ्लोरिंग की गई है, खूबसूरत इसका सीलिंग डिज़ाइन है। और ये है आगे इसका सिटिंग एरिया, ये भी कंप्लीट एरिया व्यू कर लें आप इधर से। मैं यहाँ से भी आपको दिखा देता हूँ। सुपर स्पेशियस ये इसका मास्टर बेडरूम है, ये देख लें खूबसूरत। ये राइट साइड पे मीडिया वॉल, लेफ्ट साइड पे बेड वॉल और खूबसूरत बेड यहाँ पे रखा हुआ है। सामने यहाँ पे आपको ड्रेसिंग टेबल मिल रही है और ऊपर ग्री कंपनी का रिवर्सिबल इन्वर्टर एसी। साथ में ये इसका लग्जरियसली डिजाइंड वॉशरूम है जहाँ पे आपको सबसे पहले वॉकिंग क्लोजेट मिलता है। मजीद आप आगे आएंगे तो बहुत ही खूबसूरत तरीके से इसके वॉशरूम को डिज़ाइन किया हुआ है। ये राइट साइड पे आप देख लें डबल वैनिटी ऊपर डबल मिरर के साथ, बिल्कुल सामने जकूजी और ऊपर आपको एलईडी भी मिल जाती है। और उसके सेंटर में देख लें यहाँ शैंडलियर हैंग कर रहा है और उसके बैक साइड पे एसी लगा हुआ है। राइट और लेफ्ट साइड पे ग्रीन इफेक्ट के लिए प्लांटर्स को भी लगाया गया है। व्यूअर्स ये था इसका अटैच्ड वॉशरूम और यहाँ राइट साइड पे मैं दिखा दूँ ये है इसका क्यूबिकल शावर रूम, ये देख लें आप। अब हम चलते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर के बेडरूम नंबर टू की तरफ और इधर मैं आपकी तवज्जो दिला दूं इसके डोर्स जो हैं यहाँ पे भी देख लें कितना डिटेल वर्क किया हुआ है। इधर से ग्राउंड फ्लोर पे आप अगेन देखेंगे मोज़ेक वर्क का यूजेज। इधर हम एंटर होते हैं तो ये है इसका बेडरूम नंबर टू, खूबसूरत सीलिंग डिज़ाइन के साथ बिल्कुल सामने आप देख लें कर्टन्स लगे हुए हैं। ये राइट साइड पे सबसे पहले आप मीडिया वॉल इसकी देखते हैं जहां पे मीडिया वॉल पे मिरर का यूज़ किया हुआ है और इसके साथ ही ये है इसका अटैच्ड वॉशरूम जिसमें अगेन सबसे पहले आपको वॉकिंग क्लोजेट मिल रहा है। मैं यहाँ से आपको क्लोजेट को ओपन करके भी दिखा देता हूँ, ये आप देख लें।
और साथ में ये फर्दर इसका वॉशरूम का एरिया है जिसमें शावर एरिया और कमोड एरिया को सेपरेट कर दिया गया है। लेफ्ट साइड पे कोरियान की वैनिटी, ऊपर खूबसूरत मिरर, नीचे खूबसूरत रग, और इधर से भी अगेन आप अपने बेसमेंट का जो स्विमिंग पूल है उसका व्यू देख सकते हैं और डबल हाइटेड लॉबी को एक्सपीरियंस करते हैं आप। व्यूअर्स, ये था इसके ग्राउंड फ्लोर का प्लान का कंप्लीट टूर। तो ये मैं अब आपको दिखा दूं इस बेडरूम की खूबसूरत बेड वॉल और ये लग्जरियस इसका बेड का डिज़ाइन, ये मैं इस वक्त आपको करीब से दिखा रहा हूँ, ये देख लें। और इधर आपको मिल जाती है अगेन ड्रेसिंग टेबल, ऊपर इन्वर्टर एसी लगा हुआ है। सो व्यूअर्स, इसी के साथ इस घर के ग्राउंड फ्लोर का विजिट तो कंप्लीट होता है। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ इसके बेसमेंट के एरिया की तरफ। बेसमेंट को भी बहुत ही खूबसूरती से डिज़ाइन किया हुआ है और बल्कि मैं तो कहूँगा कि यहाँ पे स्विमिंग पूल के लिए जो स्पेस दी गई है वो इतनी ज़्यादा है कि आज से पहले आपने किसी भी 2 कनाल के घर में इतना ह्यूज स्विमिंग पूल और इतना लग्जरियसली डिज़ाइंड बेसमेंट एरिया शायद ही देखा होगा कहीं पर। ये मैं आपको ले आया हूँ नीचे। आप जैसे नीचे आते हैं व्यूअर्स, यहाँ लेफ्ट साइड में मैं आपकी तवज्जो दिला दूँ, ये चेक करें माशाल्लाह काफ़ी ह्यूज साइज़ का ये इसका स्विमिंग पूल है जहाँ पे शैंडलियर भी हैंग कर रहा है। नीचे का एरिया भी दो हिस्सों में तकसीम हुआ पड़ा है। यहाँ लेफ्ट साइड पे इसका आगे होम थिएटर है और ये राइट साइड वाला इसका फर्दर एरिया। पहले मैं आपको ये दिखा देता हूँ। इधर से हम आगे चलते हैं, सामने वॉल पे देख लें, वॉल डिज़ाइनिंग की हुई है और यहाँ पे ये स्लाइडिंग आप कह सकते हैं रॉड आयरन का गेट है, इसको स्लाइड करके आप यहाँ से एंटर हो सकते हैं अपने स्विमिंग पूल में। इसकी जो सीलिंग का डिज़ाइन है उसकी तरफ भी देखें और सेंटर में खूबसूरत रॉप लाइट, ये जो ऊपर आप देख रहे हैं ये हैंड क्राफ्टेड पेंटिंग है, हैंड का यूज़ करके ये पेंटिंग्स को बनाया हुआ है। और मज़ीद यहाँ से अब हम चलते हैं इसके प्लान की तरफ। राइट साइड पे होंगे तो इसके बेसमेंट का बेडरूम आ जाएगा। फ्लोरिंग नीचे कंप्लीट वुडन की है। राइट साइड पे आप ये देख लें खूबसूरत बेड वॉल जहाँ पे बेड को रखा हुआ है, सेंटर में शैंडलियर है और यहाँ लेफ्ट साइड पे है जी इसकी मीडिया वॉल। यहाँ पे सेंटर में आप देख लें इंपोर्टेड वॉलपेपर की फिक्सिंग भी की गई है। मीडिया वॉल की बैक साइड पे है इसका खूबसूरत अटैच्ड वॉशरूम जिसमें बिल्कुल सामने double vanity with double mirror, खूबसूरत सीलिंग डिज़ाइन के साथ। लेफ्ट साइड पे ये इसकी वार्डरोब की स्पेस है और ये आपको मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ सामने इसका जकूजी एरिया, ऊपर आप देख लें आर्टिफिशियल फायर किट को लगाया गया है और राइट साइड पे आप इस वक्त व्यू कर रहे हैं इसका cubicle shower room, double commode इधर लगा हुआ है, आपको एलईडी भी लगी हुई मिल जाती है यहाँ पे सैमसंग की और इस वॉशरूम में इन्वर्टर एसी भी मिल जाता है और साथ में ये खूबसूरत शैंडलियर हैंग हुआ हैंग किया हुआ भी मिल रहा है। सो व्यूअर्स, ये था ये बेडरूम इसके बेसमेंट का। बेसमेंट से जब बेडरूम से बाहर आते हैं तो ये खूबसूरत व्यूज़ का चेक कर लें। लेफ्ट साइड पे एलिवेटर है जो कि हमें पूरे घर से कनेक्ट करती है। मैं अब आपको लेके चलता हूँ इसके बेसमेंट के लिविंग रूम की तरफ। ये राइट साइड वाली वॉल पे भी देख लें मोज़ेक वर्क का यूज़ किया हुआ है, ये इसके डोर का डिज़ाइन है। अब हम चलते हैं इसके ये लिविंग एरिया में। व्यूअर्स ये चेक करें माशाल्लाह इसका खूबसूरत और लग्जरियसली डिज़ाइन इसका लिविंग एरिया, ये चेक करें। काफ़ी ज़्यादा स्पेस आपको इधर भी मिल जाती है। सीलिंग डिज़ाइन में रॉप लाइट का भी यूज़ किया हुआ है और बहुत ही खूबसूरत शैंडलियर हैंग कर रहा है। सिटिंग कैपेसिटी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आपको मिल रही है।
चार टेबल्स यहाँ सेंटर में रखी हुई हैं, नीचे ये देख लें, खूबसूरत रग, इसका पैटर्न देख लें, सामने फायर किट है और ये फायर किट पे भी देखें कितना डिटेल वर्क किया हुआ है, ये चेक करें। ये मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ से। ऊपर हैंड क्राफ्टेड पेंटिंग है और ओवरऑल लाइट ग्लोब्स तो आपको हर जगह पे देखने को मिल रहे हैं इस घर में और ये है सामने आपका ग्री कंपनी का रिवर्सेबल इन्वर्टर एसी। मैं इधर से भी आपको इस लिविंग एरिया का, का कंप्लीट व्यू दे रहा हूँ। व्यूअर्स यहाँ से हम बाहर आ रहे हैं और अब हम चलते हैं इसकी सामने वाली साइड को देख लेते हैं, फिर इसके बाद मैं आपको इसके फर्स्ट फ्लोर की तरफ और फिर रूफ टॉप दिखाऊंगा। इधर से आगे आएंगे तो बेसमेंट में ये आपका स्टोर रूम है जहाँ पे प्रॉपर कबर्ड्स को बना दिया गया है स्टोरेज पर्पज़ के लिए। और यहाँ से मज़ीद आगे आएंगे तो लेफ़्ट साइड पे आपको किचन की स्पेस इधर भी दे दी गई है और ये ओपन किचन परफेक्ट यहाँ पे दिया गया है जहाँ पे थ्री स्टोव बर्नर है। लेफ्ट साइड पे आप देख लें वॉश बेसन है और ख़ूबसूरत इसका सीलिंग डिज़ाइन की तरफ भी मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहूँगा। सामने वाली वॉल पर ट्रेवर्टिन स्टोन का यूजेज है, नीचे वाली जो टाइल है इसकी फ्लोरिंग भी आप चेक कर लें, ये देख लें इसका कंप्लीट डिज़ाइन। इधर से हम आगे चलते हैं तो इसके वॉशरूम का जो कमोड एरिया है और जो वॉशिंग एरिया है उसको सेपरेट कर दिया गया है। ये वाला एरिया भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये भी आप इसको एज अ स्टोर रूम के पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं और ये आपके पास डबल वॉशरूम एरिया यहाँ पे मिल जाता है। ये देखें, ये कमोड एरिया और उसी के साथ इसका शावर एरिया आ जाता है। वो सामने स्विमिंग पूल और ये यहाँ पे आपको मिनी स्विमिंग पूल भी मिल जाता है बच्चों के प्ले करने के लिए। राइट साइड पे आपको यहाँ पे सन बेड भी दो मिल जाते हैं। सामने वाली वॉल पे खूबसूरत मिरर की क्राफ्टिंग की गई है पूरे वॉल पर, ऊपर एसी भी आपको मिल रहा है और साथ में ये मल्टीपर्पज़ रूम है बेसमेंट का। इसको आप जिम रूम बनाना चाहें, ऑफिस रूम बनाना चाहें या स्टडी रूम बनाना चाहें, आप अपने नीड के अकॉर्डिंग इस जगह को परफेक्ट यूटिलाइज कर सकते हैं। ऊपर आप इसका अगेन ये देख लें, हैंड क्राफ्टेड पेंटिंग है ये सारी, सेंटर में शैंडलियर है, लेफ्ट साइड पे सॉफ्ट कुशनिंग और मिरर का कॉम्बिनेशन और इधर मिरर है कंप्लीटली। यहाँ से बाहर आके राइट साइड पे होंगे तो व्यूअर्स ये है आपके घर का होम थिएटर। बहुत ही खूबसूरत थीम पे इस थिएटर को बनाया गया। लेफ्ट साइड पे प्रोजेक्टेड स्क्रीन और ये एरिया चेक करें, इतना ज़्यादा डिटेल वर्क आपको यहाँ पे भी मिल रहा है। सीलिंग का डिज़ाइन इसका देख लें, बहुत डिफरेंट और यूनिक सा। सामने कंफर्टेबल सोफाज हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे भी सिटिंग सोफाज को रखा हुआ है, नीचे रख देख लें और ये सेंटर इसकी टेबल है। लेफ्ट साइड पे मैं आपको दिखा दूँ, ये सॉफ्ट कुशनिंग की हुई है और मिरर का यूज़ किया हुआ है और लाइट ग्लोब्स आपको जगह जगह पे देखने को मिल जाते हैं इस होम थिएटर में। सो व्यूअर्स ये था हमारे इस घर के बेसमेंट का कंप्लीट विजिट। ग्राउंड फ्लोर और बेसमेंट का आप लोग विजिट कर चुके हैं। अब हम चलते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर के प्लान की तरफ। यहाँ पे एलिवेटर अभी यहाँ पे टेम्परेरीली बंद की गई है। मैं आपको स्टेयर से ही इसके फर्स्ट फ्लोर के प्लान की तरफ लेके चलता हूँ।
ये देखें, ये स्टेयरकेस पे आप देख लें ग्रेनाइट का यूज़ किया हुआ है। लेफ्ट साइड वाली जो वॉल है यहाँ पे ट्रैवर्टिन स्टोन का यूजेज है और इधर फ्लोरिंग पे अगेन मोज़ेक वर्क। हम स्टेयर से ऊपर आते हैं तो ये राइट साइड पे इसका एरिया है। पहले मैं आपको ये दिखा देता हूँ जहाँ पे फर्स्ट फ्लोर पे आपको मेड रूम मिल जाता है और साथ में अटैच्ड वॉशरूम। ये देख लें, मेड रूम में भी एसी लगा हुआ है और ये अटैच्ड वॉशरूम है। इधर से आप अपने ओपन टेरेस की एक्सेस भी ले सकते हैं। यहाँ राइट साइड से भी आप जा सकते हैं अपने ओपन टेरेस की तरफ। और इधर से मज़ीद आगे आते हैं तो ये है आपके फर्स्ट फ्लोर का बेडरूम नंबर वन। खूबसूरत पैटर्न पे इस बेडरूम को भी डिज़ाइन किया हुआ है और इसी पैटर्न पे इसी कलर कॉम्बिनेशन के साथ इसका अटैच्ड वॉशरूम, राइट और लेफ्ट साइड पे वॉक इन क्लोजेट और आगे ये है इसके वॉशरूम का फर्दर एरिया। ये जकूजी, लेफ्ट साइड पे क्यूबिकल शावर रूम और राइट साइड पे डबल वैनिटी के साथ मिरर। सो व्यूअर्स, ये था इसके फर्स्ट बेडरूम फर्स्ट फ्लोर का। और इधर से बाहर आते हैं तो इस चीज़ को कैसे मिस कर सकते हैं हम, इसके डबल हाइटेड लॉबी का खूबसूरत व्यू। जैसे ग्राउंड फ्लोर से मैंने आपको दिखाया था, ये देख सकते हैं आप कि यहाँ से आपको अपने डबल हाइटेड लॉबी और नीचे जो स्विमिंग पूल है उसको व्यू मिलता है। इसी तरीके से फर्स्ट फ्लोर से भी आपको कंप्लीट ये व्यू यहाँ से मिल रहा है। इधर से हम फर्दर चलते हैं तो फर्स्ट फ्लोर का ये है इसका खूबसूरत लिविंग एरिया। ये इसका सारा पैटर्न देख लें, काफ़ी ज़्यादा सिटिंग कैपेसिटी के साथ है ये भी। राइट साइड पे कॉर्नर पे चिलर एसी लगा हुआ है, सेंटर में ये खूबसूरत शैंडलियर, ऊपर इस आप देख रहे हैं इसका सीलिंग का डिज़ाइन, सामने कर्टन्स लगे हुए हैं। लेफ्ट साइड पे ये इसकी मीडिया वॉल है और ये प्रॉपर मैं आपको स्पेस दिखा रहा हूँ इसकी लिविंग एरिया की। इधर से आगे चलते हैं तो ये सेंटर में आप देख लें खूबसूरत मिरर को लगाया हुआ है। राइट और लेफ्ट साइड पे दो बेडरूम उसी पैटर्न पे जैसे आपने ग्राउंड फ्लोर पे देखा था। ये है इसके फर्स्ट फ्लोर का बेडरूम नंबर वन, ये चेक करें व्यूअर्स। मतलब मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं किस किस चीज़ को एलेबरेट करूं। बहुत ही खूबसूरती से, बहुत ही लग्जरियसली डिज़ाइन ये घर है और आप कह सकते हैं कि इस वक्त ये DHA Lahore का सबसे खूबसूरत और लग्जरियस डिज़ाइन है। हैवीली डिज़ाइन किया हुआ है। आप चाहे इसका सीलिंग डिज़ाइन देखें या राइट साइड पे इसकी मीडिया वॉल देखें या बेड वॉल देखें या कहीं पे भी देखें तो बहुत ज़्यादा डिटेल वर्क आपको देखने को मिलता है। व्यूअर्स, ये आपको मैं दिखा रहा हूँ इसका इसको खूबसूरत बेड का डिज़ाइन, ये चेक कर लें। और ये राइट साइड पे आपको इधर मिल रही है इसकी ड्रेसिंग टेबल। ये लाइट्स मैं ऑन कर देता हूँ, ये देखें। और साथ में ये है इसका अटैच्ड वॉशरूम।
अटैच वॉशरूम में आप एंटर होंगे तो राइट और लेफ्ट साइड पे सबसे पहले आपको मिल जाती हैं वॉकिंग क्लोजेट। मजीद आगे आते हैं तो ये है इसका फर्दर एरिया वॉशरूम का, जिसमें अगेन बिल्कुल सामने आप देख रहे हैं खूबसूरत वैनिटी लगी हुई है और उसी के साथ सेंटर में शैंडिलियर है। ऊपर आप देख सकते हैं एसी भी लगा हुआ है। यहाँ पे मैं इसके सीलिंग के डिज़ाइन की तरफ भी आपकी तवज्जो दिला दूँ। राइट साइड वाली वॉल पे देखें कितना डिटेल वर्क किया हुआ है ओवरऑल, और लेफ्ट साइड वाली ये जो एरिया है यहाँ पे क्यूबिकल शावर रूम है। फर्दर आगे चलते हैं तो यहाँ राइट और लेफ्ट साइड पे अगेन आपको प्लांटर्स मिल जाते हैं, दोनों साइडों पे पिलर हैं इस वॉशरूम के। और ये मैं आपको करीब से दोबारा इसका एरिया दिखा रहा हूँ। इधर आप देखेंगे ब्लैक और गोल्डन कलर के कॉम्बिनेशन के साथ कमोड को लगाया हुआ है। व्यूअर्स, ये था इसके फर्स्ट फ्लोर का बेडरूम नंबर टू। इससे पहले मैंने आपको राइट साइड पे होकर इसका बेडरूम वन दिखाया था, ये बेडरूम नंबर टू है। और अब हम इसका विजिट करेंगे बेडरूम नंबर थ्री। इधर से बाहर आएंगे, नीचे आप अगेन देखते हैं मोज़ेक वर्क, ये लेफ्ट साइड वाला जो मिरर है ये भी देख लें। और यहाँ से हम आगे आते हैं तो ये खूबसूरत इसका बेडरूम नंबर थ्री आ जाता है फर्स्ट फ्लोर का। राइट साइड पे मीडिया वॉल, जहाँ पे खूबसूरत सिटिंग, आप सोफाज इनको बोल सकते हैं या सिटिंग चेयर बोल दें। और यहाँ से आगे आएंगे तो राइट और सामने वाली साइड पे अगेन आपको वॉकिंग क्लोजेट मिलता है। फिर उसके बाद आप एंटर करते हैं इसके वॉशरूम के फर्दर एरिया की तरफ, जिसमें अगेन इसका जो कमोड और शावर एरिया है वो स्प्लिट किया गया है। लेफ्ट साइड पे ये एक ओरियान की बनी हुई वैनिटी है, ऊपर मिरर है। और इधर राइट साइड से आप अगेन अपनी डबल हाइटेड लॉबी का और बेसमेंट में जो स्विमिंग पूल है उसका परफेक्ट व्यू यहाँ से देख सकते हैं। ये सामने इसकी वॉकिंग क्लोजेट है। मैं आपको यहाँ से इसकी वार्डरोब ओपन करके भी दिखा रहा हूँ, ये चेक कर लें। सो व्यूअर्स, ये था इस super luxuriously design Spanish design, Spanish design में बने हुए घर का कंप्लीट विजिट। और अब मैं आपको लेके चलता हूँ इसकी रूफ टॉप की तरफ। जितना खूबसूरत माशाल्लाह ये अंदर से घर है, उतना ही खूबसूरत घर इसको ऊपर से भी रखा गया है। इसकी रूफ टॉप के एरिया को भी बहुत ही खूबसूरती से यूटिलाइज़ किया गया है। सामने वाली वॉल पे आप देख लें ट्रेवर्टिन स्टोन का यूज़ है और सेंटर में ब्रास का वर्क है। लेफ्ट साइड पे पार्टीशन है जहां से आप अगेन अपनी डबल हाइटेड लॉबी का व्यू देख सकते हैं। और ये राइट साइड पे है जी इसके फर्स्ट फ्लोर का किचन का एरिया। ये मैं आपको यहाँ से व्यू करवा रहा हूँ। यहाँ पे आप देख रहे हैं फाइव स्टोव बर्नर्स को लगाया गया है। इधर से देख लें सामने वॉश बेसिन और उसके बैक साइड पे विंडो है वेंटिलेशन पर्पज़ के लिए। इधर से आगे आते हैं लेफ्ट साइड पे होकर राइट साइड पे स्टेयर्स हमें रूफ टॉप तक लेके जा रही हैं। और उससे पहले मैं आपको दिखा दूं ये एरिया है जहाँ से घर का फ्रंट एलिवेशन आ जाता है। ये आप देख लें, ये इस घर का फ्रंट एलिवेशन है। तो अब हम इस घर के लास्ट एरिया की तरफ बढ़ते हैं जो कि है इस घर का रूफ टॉप एरिया। इधर से आगे आकर लेफ्ट साइड पे स्टेयर्स जहाँ पे ग्रेनाइट की फ्लोरिंग आप देख रहे हैं। और ऊपर अब हम चलते हैं।
ये चेक करें, आप ऊपर आते हैं अपने रूफ टॉप पे और खूबसूरत सिटिंग एरिया आपको यहाँ पे मिल जाता है। राइट साइड पे होंगे, पहले मैं आपको ये स्पेस इसकी दिखा देता हूँ। ये देखें, सामने फायर किट की जगह छोड़ी गई है और बारबेक्यू भी कर सकते हैं आप ऊपर। और ये है इसकी एलिवेटर की स्पेस और ये बड़े कमाल की जगह है व्यूअर्स, जहाँ पे मोज़ेक वर्क है और ऊपर चेयर्स वगैरह रखी हुई हैं। आप यहाँ पे अपना क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सकते हैं। ये है व्यूअर्स इसका ओवरऑल रूफ टॉप का एरिया। और अब ये जो टाइम है वो हो गया है इस घर की डिमांडिंग प्राइस का, वो भी मैं डिस्क्लोज़ कर देता हूँ। इस घर की जो आस्किंग प्राइस है वो रखी गई है 45 सी आर, यानी 45 करोड़ रुपए इस घर की प्राइस है। प्राइस इसकी नेगोशिएबल है। और इसके अलावा फर्दर इन्फॉर्मेशन के लिए और इस घर के विजिट के लिए आप मेरे दिया गया नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर चल भी रहा होगा और मैं अपना नंबर रिपीट भी कर देता हूँ। Zero three double two zero four zero five seven five one मेरा नंबर है। नाम मेरा USAMA KHURSHID है और ऑफिस मेरा लोकेटेड है DHA phase six lahore में सी सी ए वन में। आप मज़ीद इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे से रब्ता कर सकते हैं। अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। बहुत शुक्रिया।